नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग जानेंगे स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान पुस्तक और उनके लेखक। यहाँ से भी आपके एग्जाम में एक से दो क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं हर साल। तो चलिए हम अपने टॉपिक की शुरुआत करते हैं। सबसे पहला देखिएगा दोस्तों, अनहैप्पी इंडिया। अनहैप्पी इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? तो आप हमारे साथ नोट करते जाएंगे, लाला लाजपत राय। लाला लाजपत राय। उसके बाद अगला देखिएगा दूसरा, गीता रहस्य। गीता रहस्य, इसके गीता रहस्य पुस्तक के लेखक कौन है? बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक। अगला देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और कई बार आपके एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है, बंदी जीवन। नोट भी लगा लेंगे इसके आगे, बंदी जीवन। इस पुस्तक के लेखक कौन है? सचिंद्रनाथ सान्याल। सचिंद्रनाथ सान्याल। उसके बाद अगला देखिएगा, इंडिया डिवाइडेड, राजेंद्र प्रसाद। इस पुस्तक के लेखक कौन है? राजेंद्र प्रसाद। अगला देखिएगा, आनंद मठ। आनंद मठ, बंकिम चंद्र चटर्जी। आप लोगों को क्लीन दिख रहा होगा और आप नोट कर रहे होंगे। अगला देखिएगा, discovery of India. Discovery of India पुस्तक के लेखक कौन है? जवाहरलाल नेहरू। उसके बाद से काफ़ी इंपॉर्टेंट पुस्तक है नील दर्पण, दीनबंधु मित्र। ये कई बार आपके एग्जाम में पूछा गया होगा नील दर्पण। अगर आप प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन उठाकर देखेंगे तो आपको मिल जाएगा। उसके बाद अगला हम देखते हैं पुस्तक नंबर एट, गीतांजलि और गोरा। इस पुस्तक का लेखक कौन है? रविंद्रनाथ टैगोर। रविंद्रनाथ टैगोर। उसके बाद अगला देखिएगा लाइफ डिवाइन, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इस पुस्तक के लेखक कौन हो जाएंगे? अरविंद घोष। अरविंद घोष। सत्यार्थ प्रकाश परिचित होंगे आप इससे, और इस पुस्तक के लेखक होंगे दयानंद सरस्वती। देखिएगा nation in making, nation in making इस पुस्तक के लेखक कौन है? सुरेंद्रनाथ बनर्जी। सुरेंद्रनाथ बनर्जी। ये सब काफ़ी इंपॉर्टेंट पुस्तक है और हर बार आपके एग्जाम में यहाँ से एक से दो क्वेश्चन एकदम कन्फर्म रहते हैं। उसके बाद देखिए अगला तराना ए हिंद।
मोहम्मद इकबाल। तराना ए हिंद के नामक पुस्तक के लेखक कौन है? मोहम्मद इकबाल। अगला देखिएगा, माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ, इसके इस पुस्तक के लेखक कौन है? महात्मा गांधी। नीचे लिख देते हैं, थोड़ा जगह हमारे पास कम है, महात्मा गांधी। अगला देखिएगा, इसके आगे नोट लगा लेंगे, कई बार आपके एग्जाम में पूछा गया होगा ये, छोटे से लेकर बड़े एग्जामों तक। Poverty and un British rule in India, Dada Bhai Naoroji. Dada Bhai Naoroji. भारतीय स्वतंत्रता संग्राम, इस पुस्तक के लेखक हैं विनायक दामोदर सावरकर। ये रहे दोस्तों हमारे पंद्रह कुछ महत्वपूर्ण पुस्तक और उनके लेखक। अगर आप इतना तैयार कर लेते हैं तो एक, अगर यहाँ से क्वेश्चन आता है तो आप तो ऐसे वन लाइनर अगर क्वेश्चन आता है तो आप तो आसानी से कर लेंगे, लेकिन अगर मैचिंग करने का क्वेश्चन आ जाता है, कूट में दे देता है वन टू थ्री इस तरह से, तो भी आप आसानी से कर, कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आई होप ये मेरा टॉपिक आपको बहुत अच्छा लगा होगा। आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएंगे कि कैसा लगा और आपको याद हुआ कि नहीं हुआ। तो अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो, वीडियो शेयर भी कर दीजिएगा और मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।